फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको angel one से ट्रेडिंग बैलेंस को कैसे withdrawal किया जाता है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो में कम्प्लीटली बने रहना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको angel one एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे angel one एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। उसके बाद में इसके अंदर से मैं पासवर्ड डाल के एंटर हो जाता हूँ। देख सकते हो मैंने इसमें पासवर्ड डाल के एंटर हो चुका हूँ। Then मेरा जो angel one अकाउंट है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे ओपन होने के बाद में हमें जो है हमारा ट्रेडिंग बैलेंस को जो भी इसमें है उसको हम withdrawal करेंगे। तो withdrawal कैसे करेंगे, चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको सबसे पहले नीचे में एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा अकाउंट्स का, तो अकाउंट्स पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही अकाउंट्स पे क्लिक करोगे इस तरीके से ही आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आपको जो टोटल बैलेंस है ट्रेडिंग का वो यहाँ पे देखना है। यहाँ पे हमारे पास जो बैलेंस है ट्रेडिंग का वो नौ रुपये इकतीस पैसे यहाँ पे पड़े हुए हैं और इसमें से कुछ अमाउंट मैं withdrawal करके दिखाऊंगा। तो withdrawal करने के लिए सिंपल प्रोसेस है, withdrawal का एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे गाइस आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आपका जो बैलेंस है withdrawal अमाउंट यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो आप इसके अंदर से withdrawal नहीं कर पाएंगे। इसका रीज़न मैं आपको बताऊंगा। पहले आपको जो है withdrawal अमाउंट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे withdrawal नहीं कर सकते। अगर withdrawal अमाउंट यहाँ पे शो हो रहा है तो यहाँ पे आप withdrawal कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे अगर मैं withdrawal अमाउंट डालता हूँ तो यहाँ पे मैं एक रुपये डालता हूँ। एक रुपये डालने के बाद में यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे जो withdrawal का समय है वो देख सकता हो साढ़े नौ बजे से लेके तो आप यहाँ पे जो है मार्केट क्लोज होने तक यहाँ पे यानी कि साढ़े तीन बजे तक के करीबन में यहाँ पे withdrawal कर सकते हैं। लेकिन ये बोल रहा है कि आपको बारह जून को यहाँ पे जो है withdrawal करेंगे क्योंकि यहाँ पे सैटरडे और संडे की छुट्टी आ गई है। तो हम फिर भी इसको है जो withdrawal पे लगा सकते हैं और withdrawal कर सकते हैं। लेकिन अब बात आते हैं कि यहाँ पे जो ट्रेडिंग बैलेंस है वो शो नहीं कर रहा है। अगर शो कर रहा है, जैसे कि आपका जो बैलेंस है वो बैलेंस एक हज़ार है लेकिन यहाँ पे पाँच सौ दिखा रहा है, आठ सौ दिखा रहा है या फिर सात सौ दिखा रहा है, तो इसका रीज़न है गाइस कि यहाँ पे आपका जो बैलेंस है वो अड़तालीस घंटे के बाद में अपडेट होगा। मतलब कि आपने जो फंड है वो अभी ट्रेडिंग बैलेंस से withdrawal किया है, फिर विनिंग किया है, कुछ भी ट्रेड से आपने किया है तो वो जो अमाउंट है उसको 48 घंटे का टाइम लगता है, यानी कि एक दिन का टाइम लगता है यहाँ पे withdrawal अमाउंट होने में। तो आपको घबराना नहीं है, यहाँ पे आपका अमाउंट शो नहीं हो रहा है तो आपको एक दिन का वेट करना है। जैसे कि मैंने ट्रेडिंग बैलेंस आज यहाँ पे जो है जीता है तो कल यहाँ पे मैं withdrawal कर सकता हूँ। उसके लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, सिंपल से यहाँ पे जो है अमाउंट हमने डाला है, अमाउंट डाल दिया है। डालने के बाद में नीचे प्रोसीड वाला जो बटन है इस पर हम क्लिक करेंगे। देख सकते हो हमारा जो withdrawal अमाउंट है वो लग चुका है। और लगने के बाद में यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपका जो अमाउंट है वो यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आएगा। उसके बाद में ये पेंडिंग में है, ये साढ़े नौ बजे से लेके आ जाएगा और बारह जून को ये जो है आएगा, क्योंकि अभी मार्केट दो दिन के लिए क्लोज है, तो मार्केट क्लोज है तो उस वजह से यहाँ पे नहीं आएगा। I hope अब आप समझ चुके होंगे कि कैसे इसके अंदर से बैलेंस को withdrawal किया जाता है। देन आप यहाँ पे जो है withdrawal कर सकते हैं। अगर अमाउंट शो नहीं कर रहा है तो आपको एक दिन का वेट करना है।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।